हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई और आज के इस वीडियो में हम थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसके पहले कल कल तीस जुलाई थी, लेकिन कल हमने वीकली रिवीजन किया था, संडे था। लेकिन इसके पहले सैटरडे की क्लास में हमने देखा था कि अफ्रीकी कंट्री नाइजर में तख्ता पलट हुआ है, जिसके बाद से वहां के राष्ट्रपति मोहम्मद बोजोम को पद से हटा हटाया गया है। भारतीय संसद के इतिहास का अट्ठाईसवें क्रम का अविश्वास प्रस्ताव लाया गया लोकसभा में। टाटा स्टील के एमडी सीईओ दोबारा से टीवी नरेंद्रन बने हैं। बीते छह महीने में यानी कि January से जून 2023 तक सतासी हजार भारतीय देश छोड़ करके जा चुके हैं और दूसरे देश की नागरिकता ले चुके हैं। केंद्र सरकार ने टोटल 21 ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट बनाए जाने के फैसले को मंजूरी दी है। वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे 28 जुलाई को मनाया गया। मुंबई का जो बायकलर रेलवे स्टेशन है, इसे यूनेस्को के सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। फिनलैंड में आयोजित जो टाम्परे ओपन था, ये सुमित नागल ने जीता है। आईसीसी ने हरमनप्रीत कौर को इनके अभद्र व्यवहार के कारण दो मैचेस के लिए बैन किया है। प्रभात कुमार साउथ अफ्रीका में भारत के अगले राजदूत बने हैं और भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर ये बने हैं आदित्य एस सामंत, जो कि महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं। तो इस सैटरडे की जो क्लास रही, इसका रिवीजन आप लोगों ने मेरे ऑफिशियल Telegram चैनल जो कि है kalyanimam ऑफिशियल, इस पर किया था और मैंने पीडीएफ भी आप लोगों को मेरे इसी चैनल पर शेयर कर दी थी। अब मैं चैनल का नाम आज क्यों बता रही हूँ, क्योंकि देखिए जिन स्टूडेंट ने January से जून तक की मैराथन क्लास नहीं देखी है करंट अफेयर की, जिसमें कि आपके साढ़े चार सौ करंट अफेयर के क्वेश्चंस कवर किए गए हैं, कहने के लिए लगभग साढ़े चार सौ है, लेकिन आप ऑप्शंस और स्टैटिक फैक्ट और मैपिंग कवर करें ना, तो आपके more than two thousand current affair के क्वेश्चंस इस सीरीज से कंप्लीट हो रहे हैं। इसकी अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, प्लेलिस्ट में जाकर के आप सिक्स्थ मंथ करंट अफेयर की जो प्लेलिस्ट होगी इसे चेक कर लेंगे। तीन पार्ट में ये करंट अफेयर आपको प्रोवाइड कराई गई है, तीनों पार्ट देख लेंगे। आप किसी भी वनडे एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, किसी भी स्टेट पीसीएस के लिए तैयार कर रहे हैं, Railway के लिए, बैंकिंग के लिए, मतलब वनडे एग्जाम, मैं किसी पर्टिकुलर एक एग्जाम का नाम नहीं लूंगी, किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, ये पीडीएफ और ये जो वीडियो है आपके लिए रामबाण साबित होने वाला है, तो इसे आप जरूर देखें। पीडीएफ शाम तक आपको मेरे इसी, इसी Telegram चैनल पर प्रोवाइड करा दी जाएगी। शुरू कर लेते हैं आज का हमारा पहला सवाल। हाल ही में किस पड़ोसी देश ने रुबेला के सफल उन्मूलन की घोषणा की है? तो रिसेंटली भारत का जो पड़ोसी है भूटान, इसने रुबेला के सफल उन्मूलन की घोषणा कर दी है। अच्छा, रुबेला ये टर्म ऐसा नहीं कि आप पहली बार पढ़ रहे हैं, थोड़ा आप करंट से अपडेट रहते हैं, आप लोगों को थोड़ा टाइम भी हुआ मेरे करंट अफेयर की वीडियोस देखते हुए। लास्ट टाइम मैंने रुबेला का डिस्कशन कब किया था? रुबेला वायरस, कुछ याद आना चाहिए। देखिए ये लास्ट टाइम मैंने तब डिस्कस किया था जब मैंने आपको पढ़ाया था करंट अफेयर में कि तुर्की ने भारत का गेहूं लौटा दिया है। भारत ने जो गेहूं की खेप भेजी थी तुर्की को, तुर्की ने ये कहते हुए लौटा दिया था कि भाई इसमें तो रुबेला वायरस है, है ना। ये जो रुबेला वायरस है बेसिकली एक संक्रामक रोग है। अब संक्रामक रोग क्या होता है? जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। इसे जर्मन खसरा के नाम से भी जाना जाता है।
जर्मन खसरा किसे कहते हैं? रुबेला वायरस को ही कहते हैं। बेसिकली ना इसमें सर्दी जुकाम और ये आप देख पा रहे हैं लाल कलर के स्पॉट, लाल चकते, इसमें कुछ आ, साइन है जो कि दिखाई पड़ते हैं। सबसे ज्यादा यदि इससे प्रभावित होती हैं गर्भवती महिलाएं, यदि यदि प्रेग्नेंट लेडीज इस बीमारी की शिकार हो गई तो उनका जो बच्चा पैदा होगा, बच्चे में क्या परेशानी हो सकती है? बहरापन हो सकता है, आंख में कम दिखाई देने या आंख की रोशनी कम हो सकती है, मेंटली वो बच्चा कमजोर हो सकता है, ये सारी दिक्कतें हो सकती हैं। वैसे अभी तक इसकी कोई मेडिसिन तो नहीं है, लेकिन दर्द को या बुखार को कम करने के लिए अभी दवाएं अवेलेबल है। वैक्सीन है हालांकि जो नवजात बच्चे को लगाई जाती है। तो अभी डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इस बीमारी से निपटने के लिए भूटान के प्रयासों की सराहना की है और इसे भूटान जो है इसे रुबेला के सफल उन्मूलन की घोषणा डब्ल्यू एच ओ ने कर दी है। भूटान जिसकी कैपिटल हो जाएगी थिम्पू, करेंसी हो जाएगी नगुलतरम। यहीं के जो राजा है ना, अभी कुछ समय पहले ही भारत के दौरे पर आए थे। करंट से यदि आप रिलेट करेंगे तो भारत और भूटान के बीच में एक मंगदेक्षु हाइड्रो प्रोजेक्ट है, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, ये करंट का सवाल है, ठीक है। अब ऑप्शंस के थ्रू यदि हम डिस्कस करें तो इसी डब्ल्यू एच ओ ने यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अजरबैजान और ताजिकिस्तान को मलेरिया मुक्त घोषित किया था। ये ज्यादा टाइम नहीं हुआ, दो महीने पहले का करंट मैं रिलेट करा रही हूँ। हालांकि मलेरिया के कुछ केसेस हम पाकिस्तान में इसी साल एक्टिव होते हुए दिखाई दिए थे। आगे चलते हैं, हाल ही में किस राज्य को आधिकारिक तौर पर लंपी स्किन डिजीज पॉजिटिव राज्य घोषित किया गया है? अब ये लंपी स्किन डिजीज ये भी आप पहली बार नहीं पढ़ रहे हैं, बीच में इसका डिस्कशन आया था। चलिए, तो नागालैंड ऐसा राज्य है जहां लंपी स्किन डिजीज पॉजिटिव राज्य इसे घोषित किया गया है। नागालैंड के आठ जिलों में लंपी त्वचा रोग पाया गया है। इससे लगभग लगभग 900 से ज्यादा अप्रॉक्स 1000 के आसपास मवेशी इससे प्रभावित पाए गए हैं और सबसे ज्यादा इससे प्रभावित है थुठो मवेशी, जो कि नागालैंड के मूल निवासी है। भारत में हालांकि ये मवेशियों की ही नस्ल है थुटो, जिसे कि 2020 में रजिस्टर्ड किया गया था। ये एक आधिकारिक घोषणा पशुओं के संक्रामक और छूत के रोगों के नियंत्रण अधिनियम 2009 के तहत की गई है। लंपी वायरस ये किसके कारण होता है? कैप्रीपॉक्स वायरस के कारण होता है। ये मुख्य रूप से मवेशियों और भैंसों को खून पीने वाले कीड़ों के माध्यम से इफेक्ट करता है। इसमें वजन में कमी होती है, बुखार, मुंह में छाले, पशु जो है ये कम दूध प्रोड्यूस करने लग जाते हैं, सभी लक्षण देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये लंपी वायरस जैसे अभी मैंने आपको रुबेला में दिखाए थे ना कुछ साइन जैसे लाल चकते होते हैं, सेम वैसे पशुओं की बॉडी पर कुछ कुछ ऐसे लक्षण दिखने लगते हैं, पशुओं का शरीर है सूखने लगता है इस लंपी डिजीज के कारण। अब नागालैंड का डिस्कशन है। नागालैंड की राजधानी कोहिमा हो जाएगी, यहाँ के मुख्यमंत्री हो जाएंगे नेफ्यू रियो, फिर से मुख्यमंत्री बनते हुए आए थे। देखिए नागालैंड का एक फेस्टिवल मैं रिलेट करा रही हूँ जिसे फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल यानी कि त्योहारों को त्योहार कहा जाता है, ये है हॉर्नबिल फेस्टिवल। मणिपुर, अच्छा मणिपुर जल रहा है और सरकार इसके लिए कोई एक्शन नहीं ले रही। इसी के विरोध में जिस, जो विपक्ष है ना, विपक्ष ने अभी अविश्वास प्रस्ताव लाया है लोकसभा में और ये 28वें क्रम का अविश्वास प्रस्ताव है, ये आप रिलेट कर सकते हैं। अरुणाचल प्रदेश, यहाँ विलेज वाइब्रेंट प्रोग्राम की शुरुआत की गई थी। और त्रिपुरा, त्रिपुरा से आप क्या रिलेट कर सकते हैं? खारची पूजा महोत्सव ये तो है ही। इसके अलावा जो बीसीसीआई के पूर्व अध्यक्ष रहे थे सौरव गांगुली, इन्हें त्रिपुरा का एम्बेसडर कुछ समय पहले ही नियुक्त किया गया है। आगे चलते हैं जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल, जिसे आप शॉर्ट में कहते हैं आईपीसीसी, इसके अध्यक्ष के रूप में किसकी नियुक्ति की गई है? तो अभी हाल ही में इसके अध्यक्ष बन गए हैं James Sakaiya. Option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये नैरोबी में आईपीसीसी के अध्यक्ष है जो कि ये नियुक्त कर दिए गए हैं। है कहाँ के? ये है यूके के, और इन्होंने अपने प्रतिद्वंदी जेल थेल्मा क्रुग को हराया है। जेम्स सकैया लंदन के इंपीरियल कॉलेज के सस्टेनेबिलिटी एनर्जी के प्रोफेसर हैं। ये एग्जाम का पार्ट नहीं बनता, बस इनके बारे में कुछ चीजें लिखी हुई हैं। आईपीसीसी जिसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। अच्छा, जेनेवा स्विट्जरलैंड में W T O world trade organisation का, W H O world health organisation का मुख्यालय आप लोगों ने याद रखा है। अल थानी, थानी अल जायोदी, इनके बारे में बताए हुए ज्यादा नहीं, दो तीन दिन हुए हैं। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की तेरहवीं मंत्री स्तरीय बैठक की अध्यक्षता यही करेंगे। इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अध्यक्ष अजय माथुर है। एंटोनियो गुटरस हो जाएंगे यूनाइटेड नेशंस के, ठीक है। अच्छा, एक सेकंड इसमें रुकेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में किस देश की जनसंख्या 8 लाख कम हो गई है? तो एशियाई कंट्री है जापान, जहां पिछला जो साल गया है 2022 का, यहाँ देश की संख्या में 8 लाख की कमी देखने को मिली है। पहली बार सभी यहाँ के जो 47 प्रांत हैं, यहाँ जनसंख्या में गिरावट दर्ज की गई है। ये देश की जनसंख्या में लगातार फोर्टीन्थ वर्ष गिरावट हुई है, लगातार चौदहवें वर्ष यहाँ गिरावट देखने को मिली है। एक वर्ष में करीब 8 लाख तक की आबादी यहाँ कम हुई है और विदेशी नागरिकों की संख्या में यहाँ पर इजाफा हुआ है, बढ़ करके ये लगभग 30 लाख के करीब हो गई है, है ना। जापानी नागरिकों की संख्या में गिरावट ये दर्ज हर साल किया जा रहा था, अभी 8 लाख के आसपास 2022 में दर्ज किया गया है।
पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष एक January तक जापानी नागरिकों की जो जनसंख्या है 0.65 परसेंट की गिरावट के साथ 12.24 करोड़ हो गई। देखिए, ना तो प्रतिशत एग्जाम का पार्ट बनेगा, ना ही एग्जैक्ट इनकी जनसंख्या कितनी ही पूछा जाएगा। आपको बस याद रखना है जनरल नॉलेज के लिए कि एशियाई कंट्री है जापान, जहां लगभग चौदह साल होने जा रहे हैं, हर साल यहाँ जनसंख्या में गिरावट देखने को मिल रहा है। पिछले साल की जो रिपोर्ट आई है, आठ लाख की आबादी यहाँ पर कम हो गई है। ठीक है, विदेशियों की संख्या है बढ़ी, टेन पॉइंट टेन परसेंट ये इंक्रीज हुई है। जापान जिसकी राजधानी टोक्यो, करेंसी येन, यहाँ की जो प्राइम मिनिस्टर है फूमियो किशिदा हो जाएंगे। लेकिन एक इंडेक्स से आप अपडेट रहें कि जापान अब हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में टॉप पर नहीं है, अब इसमें टॉप पर आ गया है सिंगापुर। भारत इसमें 80 नंबर पर है। इस साल जो ग्रुप ऑफ सेवन कंट्रीज की समिट होती है, जी सेवन समिट, जापान ने होस्ट करी थी। हालांकि भारत इसका मेंबर नहीं है, लेकिन भारत को एज अ गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया था। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने पार्टिसिपेट किया और यहाँ हिरोशिमा में जाकर के इन्होंने महात्मा गांधी जी की प्रतिमा का उद्घाटन किया। यहाँ के जो पूर्व प्राइम मिनिस्टर थे शिंजो अबे, इनकी गोली मार करके हत्या की गई। बाद में इन्हें भारत के दूसरे सर्वोच्च सम्मान पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। इसके अलावा भारत में जो पहली बुलेट ट्रेन चलने जा रही है, जापान के ही सहयोग से अहमदाबाद से मुंबई के बीच में चलने जा रही है। अच्छा, पॉपुलेशन के मामले में भारत ने चाइना को पीछे छोड़ा है। पॉपुलेशन में अब ये नंबर वन आ गया है, दूसरे स्थान पर इसमें चाइना आ गया है। आगे चलते हैं। प्रतिवर्ष विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये हर साल मनाया जाता है 28 जुलाई को। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस बार की थीम भी आप याद रखें, forest and livelihood sustaining people and planet, यानी कि इस दिवस को मनाए जाने का मेन पर्पस है प्रकृति संरक्षण के महत्व के बारे में लोगों को अवेयर करना। हालांकि हेपेटाइटिस डे भी हमने कब पढ़ा है? 28 जुलाई को ही पढ़ा है। 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस, कारगिल विजय दिवस। सीआरपीएफ ने अपना स्थापना दिवस 27 जुलाई को मनाया। इनकम टैक्स डे, आयकर दिवस, ये 24 जुलाई। वैसे आज हम तीन इंपॉर्टेंट डेज डिस्कस करने जा रहे हैं बैक टू बैक। भारत की पहली ऑनलाइन गेमिंग अकादमी ये खोली गई है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश सरकार के खेल विभाग ने ई स्पोर्ट्स जूनियर चैंपियनशिप की जो रजिस्ट्रेशन की तारीख थी ये 27 जुलाई से बढ़ाकर के 1 अगस्त किया गया है। तो इसे भारत की पहली ऑनलाइन गेमिंग अकादमी में प्रवेश की भारी मांग को देखते हुए शुरू किया गया है। वैसे 200 सीट इसमें अवेलेबल कराई जानी है, जिसमें कि चालीस हजार लोगों का रजिस्ट्रेशन इसमें से प्राप्त हुआ है। चयन की प्रक्रिया होगी कैसे? 80% राज्य के लोगों को चांस दिया जाएगा और 20% अन्य क्षेत्र के लोग इसमें से रिजर्व हैं सीट इनके लिए। मध्य प्रदेश जिसकी राजधानी भोपाल, मुख्यमंत्री यहाँ के शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल यहाँ के मंगू भाई छगन भाई पटेल हो जाएंगे। अभी यहाँ पर एक करंट की न्यूज मैंने पढ़ाई है कि सीएम राइज योजना, इसकी शुरुआत मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के ही द्वारा की गई है। ई स्कूटी योजना की शुरुआत मध्य प्रदेश के द्वारा की गई है। इसके अलावा लाडली लक्ष्मी योजना के बाद यहाँ लाडली बहना योजना चर्चे में थी, जिसके तहत सरकार तेईस से साठ साल तक की बच्चियों या महिलाओं को एक हजार रुपए तक की मंथली फाइनेंशियल हेल्प कर रही है। यहाँ इंदौर है जहाँ इस साल का प्रवासी भारतीय सम्मेलन आयोजित किया गया था। मंदसौर में पहला फ्लोटिंग फेस्टिवल, उज्जैन में पहली वैदिक घड़ी और महाकाल लोक का उद्घाटन भी यहीं किया गया था। होशंगाबाद का नाम बदल करके नर्मदापुरम किया गया है। डिंडौरी की गोंड पेंटिंग जिसे जीआई टैग मिला। मंडला भारत का पहला आदिवासी साक्षर जिला हो जाएगा। हवाई मार्ग के जरिए देश सॉरी देश ने राज्य के बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा कराने वाला ये पहला राज्य बना। थोड़ा हम स्पोर्ट्स से ही रिलेट करेंगे ऑप्शंस को, जैसे कि भारत की जो पहली गर्ल्स फुटबॉल एकेडमी है ये कर्नाटक में ओपन हुई है। कहाँ? तो कर्नाटक की राजधानी बैंगलोर में। उत्तर प्रदेश से आप क्या रिलेट कर सकते हैं? उत्तर प्रदेश में जो राय बरेली स्टेडियम है ना, इसका नाम बदल करके रानी रामपाल के नाम पर किया गया है। और ओडिशा में अभी रिसेंटली भारत का जो सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम है जिसकी बैठक क्षमता दस हजार दर्शकों की है, नाम क्या है? बिरसा मुंडा स्टेडियम, राउरकेला में। यहीं से आप रिलेट कर सकते हैं। आगे चलते हैं, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस यानी कि टाइगर डे कब मनाया गया? तो ये उनतीस जुलाई को मनाया जाता है। इस दिन को 2010 में रूस के सेंट पीटर्सबर्ग टाइगर शिखर सम्मेलन के दौरान अपनाया गया था। प्रोजेक्ट टाइगर के 50 साल पूरे होने का जश्न भी मनाया गया। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की कब से गई थी? 1973 से। कहाँ की गई थी? तो उत्तराखंड का जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है ना, वहां से। और यदि हम देखें तो वर्तमान में भारत में बाघों की संख्या लगभग तीन हजार लिखा है, लेकिन आपको लगभग नहीं एग्जैक्ट मालूम होना चाहिए। आपको मैंने करंट अफेयर में पढ़ाया है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो पांचवी टाइगर सर्वे रिपोर्ट अभी रिलीज की गई है, इसमें टाइगरों की संख्या 3167 है इस साल जो जारी हुई। ये करंट का सवाल है। अप्रोक्स तीन हजार, ये भी गलत नहीं लिखा, लेकिन एग्जैक्ट आपको याद रखना है 3167 हो जाएगी। भारत दुनिया के आधे से अधिक जंगली बाघों का घर है और इसे आईयूसीएन, जो भी हमने आईयूसीएन डिस्कस किया था ना, अच्छा आईयूसीएन डिस्कस नहीं किया है, आईपीसीसी डिस्कस किया है। आईयूसीएन के, आईयूसीएन मतलब जो रेड डेटा बुक होती है, इसमें इसे लुप्त प्राय कैटेगरी में रखा गया है। कारगिल दिवस, सीआरपीएफ दिवस, हेपेटाइटिस डे और अभी प्रकृति संरक्षण दिवस, ये हम डिस्कस कर लिए। आगे चलते हैं, किस देश के प्रधानमंत्री हुन सेन ने इस्तीफा दिया है? तो कंबोडिया, ये भी एशियाई कंट्री है। यहाँ के जो प्रधानमंत्री थे हुन सेन, ये अगले तीन हफ्तों में इस्तीफा देने जा रहे हैं। ये अड़तीस वर्षों से कंबोडिया के निरंकुश नेता रहे। निरंकुश का अंकुश मतलब प्रतिबंध लगाना, निरंकुश यानी कि बिना रोक टोक के यहाँ के ये नेता रहे हैं। और उनके जो बेटे हैं हुन मानेट, ये कंबोडिया की सेना के प्रमुख हैं। हाल ही में चुनाव जो हुआ, उन्होंने संसद में पहली बार जीत दर्ज की, लेकिन पश्चिमी देशों और अधिकार संगठनों ने यहाँ पर यहाँ धांधली की बात कही है और आरोप है कि चुनाव में देश के मुख्य विपक्ष को दबा दिया गया है। कुछ ऐसी ही न्यूज आप लोगों को सुनने में आई थी म्यांमार यानी कि बर्मा में, जहां पर यहाँ के नेता आंग सान सू की पर ये इल्जाम लगाया गया था कि इन्होंने धांधली करके चुनाव जीता, बाद में इन्हें गिरफ्तार किया गया और यहाँ सेना का शासन आ गया था। तो कंबोडिया जिसकी लोकेशन कुछ यहाँ है, इसकी कैपिटल नोम फे, यहाँ के जो सम्राट है नोरोडम सिरामोही है, प्रधानमंत्री हुनसेन जो कि अब इस्तीफा देने जा रहे हैं। नाइजर में भी तख्ता पलट हुआ है, कल ही सैटरडे की क्लास में मैंने बताया था। नेपाल के प्राइम मिनिस्टर कौन हो जाएंगे जो कि भारत के दौरे पर आए थे? ये पुष्प कमल दहल प्रचंड हो जाएंगे। जबकि इसराइल के जो प्राइम मिनिस्टर हैं जिनकी सत्ता में फिर से वापसी हो चुकी है, ये है बेंजामिन नेतन्याहू। अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार सरकार ने राज्य में, अच्छा ये नंबरिंग में मिस्टेक है, सातवें के बाद ये आठवां होना चाहिए, अब ये होगा नौवां। बिहार सरकार ने राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति कर दी है अश्वमेघ देवी की। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये समस्तीपुर संसदीय क्षेत्र से जनता दल यूनाइटेड की पूर्व सांसद है, तीन साल के लिए इनकी नियुक्ति की गई है। बिहार राज्य महिला आयोग उन्नीस सौ तिरानवे में गठित एक वैधानिक निकाय है। इसकी स्थापना बिहार राज्य में महिलाओं के खिलाफ आपराधिक संबंधी मुद्दों से निपटने के लिए की गई थी। तो राज्य में तो राज्य महिला आयोग, वैसे राष्ट्रीय महिला आयोग जो है ना उसकी अध्यक्ष रेखा शर्मा है। नीमा बेन आचार्य गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष, तेनेजिंग यांग की अरुणाचल प्रदेश की पहली महिला आईपीएस ऑफिसर बनी है। और फान योंग क्योंग कोयाक ये नागालैंड से राज्यसभा सांसद बनने वाली पहली सांसद है, पहली महिला सांसद। आगे चलते हैं, विश्व मानव तस्करी निरोधक दिवस ये कब मनाया गया? तो ये 30 जुलाई को मनाया जाता है। इस बार की थीम क्या है? Reach every victim of trafficking, leave no one behind. तो संयुक्त राष्ट्र ने यह दिवस घोषित किया था ह्यूमन ट्रैफिकिंग के शिकार लोगों की स्थिति के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए ये दिवस मनाया जाता है 30 जुलाई को। 28 जुलाई हेपेटाइटिस डे, 29 जुलाई टाइगर डे। तो ये जुलाई मंथ के इंपॉर्टेंट डेज में 1 जुलाई को हमने देखा था जीएसटी डे मनाया गया था, डॉक्टर्स डे मनाया गया था। इसके अलावा एसबीआई ने अपना स्थापना दिवस मनाया, चार्टर अकाउंटेंट डे मनाया गया। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डे यदि हम डिस्कस करें तो 2 3 4 5, इसमें से 11 जुलाई जनसंख्या दिवस पॉपुलेशन डे मनाया गया। 12 जुलाई को मलाला डे मनाया गया।
18 जुलाई को नेल्सन मंडेला दिवस मनाया गया। कुछ कुछ रिलेट करवा रही हूँ, बाकी तो सब पढ़ा चुकी हूँ मैं आप लोगों को। 20 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय चंद्रमा दिवस मनाया गया है। इसके अलावा शतरंज दिवस भी मनाया गया है। 22 जुलाई को झंडा अंगीकरण दिवस, 23 जुलाई को राष्ट्रीय प्रसारण दिवस, 24 जुलाई को इनकम टैक्स डे, 26 जुलाई का है कारगिल विजय दिवस। बाकी हम रिलेट कर चुके हैं। मैंने पूछा था मेगा वृक्षारोपण abhiyan की शुरुआत किसने की है? उत्तर प्रदेश राइट आंसर था। आज का सवाल है ऑस्ट्रेलिया की केंद्रीय बैंक की पहली महिला गवर्नर कौन बन गई है? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएं। फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.